अपने फादर की मर जाने की खबर मिलने के बाद बेटा उन्हें मिलने के लिए जाता है तब उसे पता चलता है कि उसके आसपास के सब लोग suspicious है यह पुरा गाव का गाव ही suspicious है अब उसे लगने लगता है कि यह murder है क्या murder mystery solve कर पाएगा यही इस movie का प्रिमाईस है आज की movie Moss य नहीं में बदल दोंगा इसमें Korean characters है तो इनके नाम confusing हो सकते है movie start होती है और हमें Hank दिखाए जाता है यह एक डिरेक्टी होता है एक बड़े influential आत्मी के साथ एक चर्च पर आया हुआ है यह influential आत्मी एक आत्मी के बारे में Hank को बता रहा होता है जिस आत्मी के बारे में बात करती है इसका नाम होता है Walter Walter इस चर्च में सब लोग को शिक्षा देता है अब problem यह होता है कि यह जो सब लोग है यह इससे influenced हो चुके है उन्होंने उनकी सब जमीन जायदात यह सब Walter के नाम कर दी है यह जो चर्च का honor है इससे लगता है कि Walter कोषना कुछ तो गड़बड कर रहा है Hank इस situation को handle करे इसलिए उसने Hank को बुलवाया होता है Hank भी एक corrupt police officer होता है अगर कुछ पैसे मिलके या land मिलके तो यह काम कर सकता है यह directly Walter को जेल में डाल सकता है और ऐसा ही होता है Hank Walter को questioning के लिए बुला लेता है और इसके बाद उससे जेल में डाल देता है यह चार्च owner Hank से बा यह भी इससे intimidated होता है Hank उसे बोलता है कि जल से जल इस prison में ही मैं उसे मरवा दूँगा अब हमें दिखता है कि Walter को एक आदमी मारनी के लिए आता है वो उस पर चाकु चला था पर Walter चूब भी नहीं करता बहुत सारे लोग इसे मारनी कोशिश करते है पर कोई भी इसे मारनी बुचता है कि क्यों यह काम यह नहीं कर पा रहे है तो यह सब कहते है कि हम यह काम नहीं कर सकते है वो भी अब Walter से influence हो चुके Walter को मारना इन्हें पाप लग रहा है अब Hank चिट जाता है और Walter को integration के लिए बुलाता है वो कहता है कि तुम लोगों को भढ़का रहे हो यह तुम क जो कहोगे वो मैं कर दूंगा Walter फिर भी उसका जो काम होता है यह Hank को बता देता है Hank भी इससे influence हो जाता है और यह काम वो करने वाला होता है एक लड़की थी जिसका कुछ लोगों ने रेप कर दिया था इसके बाद इस लड़की को ही गाओ के बाहर रहना पड़ रहा था Walter न है Hank को भी इसने influence कर दिया था और इसने realize भी नहीं किया था अब मैं दिखता है कि Hank Walter से मिलने के लिए आता है Hank Walter से कहता है कि मैं power से लोगों को influence करता हो उनकी मरजी नहीं होती फिर जबरदस्ति में उनसे काम करवाता हो पर तुम्हारा वैसा नहीं है तुम लोगों को जीत सक सकते हो तुम्हें जो भी चाहिए वो सब तुम पास सकते हो जैसे हमने देखा है कि Hank के करप्ट officer है इसे land एटना वेगरा सब कुछ बहुत ही पसंद है अगर वाल्टर के साथ काम करेगा तो वाल्टर लोगों को handle करेगा और Hank सब कुछ जमीन वेगरा ले लेगा Hank को जब वाल्टर को अपने टीम में सामिल करना उता है तो Hank को से कहता है तुम लोग को बदल सकते हो अगर सच में तुम्हें चेंज लाना है तो तुम कईदियों को लो और उन्हें बदल सकते हो इनका प्लान होता है कि कुछ बुरे कईदियों लेंगे और उनके साथ एक ज इसलिए वो मर चुका है इसके बाद नेकसिन में हम जॉन को देखते हैं जॉन को डिवास हो चुका है और उसकी नोकरी भी चली गई है जॉन के ऊपर एक केस लगी थी उसका जो प्रॉस्टिक्रिटर था उसका नाम था माइक माइक ने जबरदस्ति चार्जेस उस पर लगाये चुकी है यह दोनों एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं एक दूसरे को बहुत ही हेट करते हैं जॉन की वाइफ उसे छोड़ कर चली गई है और उसका जॉब नहीं है तो माइक उसे चेड़ाता है और जॉन माइक को चेड़ाता है कि गाव में तुम्हारी बदली हो चुकी ह यह कॉल यही कतम हो जाता है अब मैं दिखता है कि John जो है यह एक्चुर में Walter का बेटा है Walter मत चुका है तो इस गाव में हो आ जाता है वो आकर अब हैंक को मिलता है इस गाव में Walter और हैंक रहते थे इस गाव का हैंक अब चीव बन चुका है यह बहुत ही influential है John अपनी फादर की dead body देखता है और फिर खाना खानी के लिए नीचे आ जाता है अब वो हैंक के साथ खाना खा रहा होता है हैंक के साथ और तीन लोग होते है यह वही कैदी है जिनको सुदार नहीं कोशिश कर रहे थे अब यह सब भी middle aged हो चुके है जब यह सब खाना खा रहे थे तो वाल्टर मर चुका है तो वहाँ police officer आयो होते है वाल्टर की dead के बारे में जादा investigation नहीं करने वाले यह बुढ़ा हो चुका था तो इसी वज़े से मरा है यह वो John को कहते है जॉन बोलता है कि तुम अब चेक अब कर लो डॉक्टर को कल बुलवाय जाता है डॉक्टर सब झानपिन करता है तो conclusion देता है कि एक natural date थी हैंग अब जॉन से बाती करता है वो कहता है कि तुम इस सब चीजे करकर हम सब लोहों को uncomfortable महसूस करा रहे हो यहां कुछ भी गड़बड नहीं हुई है जॉन को अभी भी लगता है यहां कुछ ना कुछ तो गड़बड है इसलिए अब वो कुछ दिन इस गाव में रुकना चाता है हैंग के अंदर एक कैदी था जिसका नाम है भोला तो भोला यह news आकर हैंग को कहता है इनके लिए problem हो सकती है पर फिर भी हैंग इसके लिए place दे देता है यह भोला जॉन को कहता है कि तुम यहां अब रुकने वाले हो पर फिर भी तुम इस गाव को disturb कर सकते हो इस गाव में कोई भी changes होए तो इस गाव को disturb कर सकते है जॉन को कुछ यह समझ में नहीं आता जॉन एक store में रह रहा होता है वहाँ पर एक लड़की होती है जुसका नाम होता है Jane यह इस store को समालती है और इस store के पीछे ही जॉन रह रहा होता है रात में जॉन देखता है कि जो सब prisoners थे यह इस लड़की के पास आते है अब इससे पैदा चलता है यह सब रात में चलता है इसी वज़े से भोला उसे कह रहा था कि कोई भी changes गाव में होए तो उसे disturb कर सकते है जॉन घर की मरमत करने के लिए कुछ सामान लेता है इंटरनेट कैफे पर जाता है यह सब जब चीजे हो रही होती है यह सब हैंक को पता चलती रहती है अब जॉन ज़ादा ही इंटरफेर कर रहा है तो हैंक उसे रात में डिनर के लिए पुलाता है उसे वह कहता है कि जाने से पहले यह तुमारा अच्छा सा डिनर है जॉन कहता है पर मैं यहाँ से जाने वाला नहीं यह सब इस वर बहुत ही चीट जाते हैं यह सब उसे समझा रहे होते हैं कि तुम यहाँ नहीं रह सकते हैं सिटी का लाइफ और गाव का लाइफ अलग अलग हैं तुम यहाँ क्या करोगे तुम कैसे रहोगे जॉन कहता है कि फादर की लाइणड है वहाँ मैखिती कर सकता हूँ उसका decision पक्का हुता है और उसे कोई भी change नहीं कर पा रहा हूँ तो हैंग कहता है कि ठीक है तुम यहाँ रहना है तुम रह सकते हूँ इसके बाद रात में हम देखती है जॉन माइक को काल करते है माइक प्रोस्ट्रिक्यूटर ही है, जॉन उसे कहता है कि मेरे फादर मर चुके है उनके नाम पर बहुत सा रिलाइन थी, पर अब वो सब ट्रांसपर हो चुकी है ये सब हैंक के नाम पर ट्रांसपर हो चुकी होती है जौन को जो सब लग रहा है, ये वो Mike को कहता है इन दोनों में दुश्मने होती है पर फिर भी Mike prosecutor है तो इसके बारे हो कुछ कर सकता है जौन जब Mike से बात कर रहा होता है कि Hank का एक आदमी उसके घर के नीचे आ जाता है उसके basement से कुछ चीज़े निकाल कर वो ले जा रहा होता है, जॉन जब देखने के लिए जाता है, तब उसे कुछ भी नहीं मिलता, बेस्मेंट से सब डॉकुमेंट्स अगरा लेकर, हैंग का आदमी वहाँ से निकल जाता है, अब जॉन की प्रॉल्म यह है, कि जॉन को पता है, कि यहाँ कुछ तो गरवड है, प अगर उन पर कुछ टेपट वेगरा हो, तो मैं चुकती कर सकता हो, इस डॉकुमेंट्स को लेकर, मुझे आपकी हैप्ल चाहिए, यह डॉकुमेंट्स मुझे उनके घर में मिले थे, हमें पता है कि हैंग का आदमी वाल्डर के घर पर डॉकुमेंट्स लेने के लिए गया थ अब जॉन ने कहा है कि डॉकुमेंट्स अभी भी पाए है तो हैंग अब चिंदित हो जाता है, यह सब जॉन का प्लैन होता है, हैंग का आदमी राद में उस घर में आ जाता है, जॉन जगह ही हुआ होता है और उसे स्पोर्ट कर लेता है, जॉन अब अच्छी से उसे एक underground tunnel मिलता है इस tunnel से वो आगे जाता है तो Hank एक आदमी का घर पर वो पहुच जाता है यहाँ पर Hank और उसका आदमी यह तोनों बात ही कर रहे होते है Hank का आदमी Hank को John सब कुछ जो village में कर रहा है इस सब की report दे रहा होते है यह सब John सुन लेता है John अब फिर से basement में आ जाता है वो आने के बाद उसे एक tape recorder मिलता है इसमें उन कईदियों की गवाई होती है जो अब Hank के साथ रह रहे है इसमें से एक जो होता है उसने साथ लोग को जिन्दा जला दिया होता है और इसमें एक आदमी ने murder किया होता है Hank ने इन दोनों को deal दी थी ये सब अब जाकर village में रहने वाले है Walter को Hank के plan के बार में कुछ भी पता नहीं था Hank जैसा कह रहा है ये सब करने के लिए Walter ready था अब मैं फिर से present दिखाय जाता है और Mike अब सब investigation Hank की कर रहा है अब इसे पता जलता है कि Hank के नाम पर 23 millions की land है ये जो land थी ये सब Walter ने Hank के नाम पर की थी अब Mike को भी suspicious आता है और अच्छे से अब वो investigation करने के लिए लग जाता है अब next दिन आता है John को tunnel मिला है तो tunnel जिस room में जाता है उस room में वो पहुच जाता है ये Hank के आदमी का रूम होता है यहाँ उसे कुछ paperwork मिल सके कुछ evidence मिल सके इसके लिए ओ ढून रहा होता है तभी वहाँ Hank का आदमी आ जाता है इसके पास आता है और इसके कंदे पर सर रखता है ये कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे फादर को हमने मारा है अभी कै अभी तुम यहाँ से निकल जाओ John यहाँ से जाने ही रहा होता तो एक कील लेता है और ओ जौन के पेट में डाल देता है John बहुत injured हो जाता है इसे मारने के लिए और एक बार एक कील उसके पेट में गुसाता है हैंग का आदमी उसके पास आता है उसे मारने वाला होता है तो जॉन उसे फाइट करता है और इस वैले में हैंग का आदमी गिर जाता है और मर जाता है हैंग भोला के साथ होता है और उसके आदमियों को ढूंड रहा हता है ढूंटे ढूंटे जंगल में आता है उसके आदमी क किया होगा, जॉन एक लिए हैंक की आदमी के घर पर पहुच जाता है, वहाँ पर उसका ब्लर्ड वेगरा बड़ा हुआ है, यह सब वो क्लीन करता है, हैंक भी यहाँ पहुच जाता है, इससे पहले कि वो जॉन को स्पॉट कर सके, जॉन डॉनल में कुछ जाता है और अपने मेरा पुरा करियर खत्म कर दिया है जॉआँ अपने आपको पुलिस के हवाले कर दूगा माईक बोलता है कि हैसा मत करो है हैंग पर इनवेश्टिएशनिन मेंने स्टार्ट कर दिया और अगर तुम्ह कोई पकड़ना हाता है तो वह मैं ही एक ना एक दिन कही ना कही तो मैं तुम्हें पकड़े लूँगा जॉन और माई एक दुसरे को हेट करते हैं फिर भी एक दुसरे को हेल्प करते रहते हैं जिस तरह से फ्रेंड्स होते हैं इसी तरह से इनकी रिलेशन्शिप होती हैं अब हम देखते हैं कि हैंक के आदमी का फ हैंग वहाँ से चला जाता है और हिटमैन और जॉन एक दूसरे से बात करने लग जाते है हिटमैन कहता है तुम्हारे फादर के बारे में तुम्हें कुछ पता करना है जो भी तुम्हें पता करना है वो सब कुछ में तुम्हें बता सकता हो तुम रात में मेरे घर में आ जाओ उससे कहता है कि सब कुछ पता करने के बाद तुम्हें इस गाव से निकल जाना पड़ेगा Hitman को जॉन को जल्दी से जल्दी इस गाव से बाहर निकलना होता है हमें पता है कि Hank को जॉन के बारे में सब कुछ information available है Hank और Mike एक दूसरे की एनिमी है ये भी उसे पता है अब वो Mike से मिलने के लिए आता है Hank जो है ये बहुत ही influential है सब politicians वेगरा ये सब इसकी मुठी में होते है अगर वो चाहे तो Mike को फिर से वो promotion दिला सकता है वो Mike के पास आकर John को किसी भी चीज में अंदर डालने के लिए बोल रहा होता है Mike केता है कि वो मेरा शिकार है उसे कोई भी हाथ नहीं लगा सकता उसे अगर कुछ करना होगा तो मैं ही करूँगा Mike अब John को प्रोटेक कर रहा होता है रात में हम देखते हैं कि John जब Hitman से मिलने के लिए आता है तो Hitman और ये दोनों फाइट करने लग जाते है Hitman John को बहुत मारता है और उसे एक पोल से बंदा देता है Hitman उसे मारने के लिए कुछ टूल्स लेने के लिए जाता है John के पास एक लाइटर होता है ये लाइटर वो घास में डाल देता है जिस हाउस से वो बंदा हुआ है ये लकडी का बना हुआ है आग लंगने से ये सब हाउस जलने लग जाता है जब Hitman घर के पास आता है तो घर में उसके सब कुछ चीज़े होती है उसके important documents होती है ये सब लेने के लिए वो अंदर जाता है जब ये अंदर जाता है तो John को help करने के लिए Jane महा जाती है उसे वो पोल से छुड़वाती है और जब Hitman अंदर होता है तो उस पर सब लकड़िया वगरा गिर जाती है वो जलकर वो ही मर जाता है जब Hank इस सब को देखता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है Jane John को लेकर अब गाव से बाहर जा रहे होती है Jane कहीं दिखने ही रही तो Hank Jane को call करता है Jane सब को सच-सच बता देती है कि उसके साथ John है Hank उसे जल्दी से घर आने के लिए केता है जब Jane घर पर आती है तो Hank के साथ उस होती है यहां में पता चलता है कि इन दोनों में सम्मंद है Hank उसे जोर से स्लैप करता है उसे लगता है कि यह John से एट्रेक्टेड है John injured था इसलिए वो सीटी को हस्पिटल में हस्पिटल में विलेज को ओफिसर जो Hank के लिए काम करता है वो अब John को लेने के लिए आता है John को फिर से विलेज में लेकर जाने वाला है और उसके साथ वो कुछ भी कर सकते है इसलिए John अब Mike को कॉल लगा देता है वो Mike को as a lawyer प्रिटेंड करने के लिए कहता है Mike भी प्रिटेंड करता है इसलिए अब वो John के साथ विलेज में आ जाता है विलेज में आने के बाद Hank इससे बात करता है वो उसकी मदर कहा रहती है इसके बारे में उसे कहता है Hank Mike को सला देता है तुमारी मदर का जो फ्लैट है यह तुम जल्दी से बेश दो वरना वहाँ सेमेटरी आने वाली है यह से धमकी दे रहा होता है यह अगर उसने Hank का माना नहीं तो उसकी मदर को मार डालेगा Mike कहता है तुम से डरता नहीं और यह वहाँ से चला जाता है नेकसिन में हम देखते है कि John के घर पर Mike होता है यह सब situation figure out कर रहा होता है तब है Hank का आदमी जो भोला है यह वहाँ मिलने के लिए आता है इसके सब friends मर चुके है इसे डर लग रहा होता है कि John इसे भी मार देगा यह सब confession करने लग जाता है कहता है कि Hank मुझे जो सब बताता था वही मैं करता था यह बदाने बदाने में कहे जाता है कि Hank जो है यह सब politician को पैसे देता है लोगों से जबर्दस्ते वो land बाय गर लेता है उन्हें पूरे पैसे भी यह नहीं देता यह जो सब कैदी है जो Hank के साथ रह रहे है यह वही काम करते है लोगों को जाकर ढराना थमकाना और उनकी सब land ले लेना Hank पकड़ाना जाए इसलिए सब politicians को पैसे दे कराता है माई का police commissioner है इसे भी वो पैसे देता है अब हम देखते हैं कि भोला जब इनसे बात कर रहा होता है तो Hank Donald में होता है सब बाते इनकी सुन रहा होता है निक्स डे Hank भोले को बुलाता है उसे कहता है कि तुम मेरी सब को सुनते थे मैं जो सब तुम से कहता था वो भी ना question कि तुम करते थे मैं कभी-कभी तुमें मारता था पर तुम्हारा innocence preserve करने के लिए ही मैं करता था हैंक और भोला यह दोने एक उची जगा पर होते है तो हैंक वहाँ से उसे गिरा देता है दूसरे दिन जॉन जब यह dead body देखता है तो माइक को call लगाता है वो कहता है कि आप वो बदला लेने वाला है अब सिर्फ आख के बदले आख ही होगा माइक उसे समझा रहा होता है पर यह समझता नहीं जॉन गुस्ये में अब हैंक के पास आजाता है हैंक खाना खा रहा होता है हैंक उसे कहता है दुमें मेरी स्टोरी जाननी है उसे बेटनी के लिए बोलता है अब हमें flashback में Hank Walter और जो कईदी है जब विलेज में आ गए थे तब क्या होगा था ये दिखाया जाता है जब ये सब यहाँ आ गए तो Walter influential था ही तो Walter के influence में इस गाउ के सब लोग आ गए Walter की वज़े से Hank और सब आत्मियों को सब वेजी खाना पड़ता था Hank को यह पसंद नहीं आता था Hank उसकी मर्जी के खिलाव जाकर कुछ भी खाकर आता था Walter ने जब इससे बात करने चाहिए तो Hank बोला कि जो सब लोग के साथ हम रह रहे हैं यह सब devil है हम इसे change नहीं कर सकते हैं हमें इने खुश रखना पड़ेगा Walter को लगता है कि इन आदमियों को अभी भी हो change कर सकता है वो एक कैदी के बास जाता है उससे कहता है कि किस तरह के आदमी तुम बनना चाहते हो यह कैदी इस चीज को समझता नहीं और जिस तरह से है उसी तरह से हो रहना चाहता है यहने कि Walter अब किसी को भी बदल नहीं पाएगा इसके बाद Hank लोगों के पास जाता है उनकि जो सब जमीने होती है यह जबरदस्ति हो ले लेता है यह जो सब illegal चीज़े हो गरता है तो Walter का काम होता है कि लोगों को शान्द रख पाए और Walter यह सही से कर भी रहा होता है जब Hank जबरदस्ति से लैंड ले रहा होता है तो Walter यह देख लेता है Walter अब इसे कोजवे बोलता नहीं पर रात में वो Hank को मारने के लिए आता है Hank सावदान हो जाता है सब कई थी यह देख लेते है यह Walter का कहते है कि तुम हमसे कुछ भी डिफरेंट नहीं हो अब यह उनको जो स्टोरी बता रहा होता है यह स्टॉप कर देता है उसे बोलता है यह Joseph तुम्हारे फादर के साथ हुआ था यह सब मैं तुमें बताऊंगा पर आप मैं टायर्ट हो तुम कल आना इसके बाद हम देखते है यह माईक Joseph इन्वेस्टिशन कर रहा होता है इस इन्वेस्टिशन में उसे बहुत सारे ट्रबल आता है हैंक के उपर Joseph फाइल से इनको जब वो एक्सेस कर रहा था तो इसका उसे एक्सेस ने मिला उपर से भी इसका प्रेशर बढ़ रहा है यह केस उसे छोड़ने के लिए सब उसे प्रेशराइज कर रहे है माईक एक केस छोड़ सकता है पर तब भी उसे मिलने के लिए Jane आती है Jane आकर उसे कहती है कि क्या तुम्हें चर्च के बारे में पता है इस चर्च में इंसिडन्ट हुआ था यहां हमें आगे बता चलेगा जॉन जब घर पर होता है तो उसे भी मिलनी जेन आती है उसे और भी चीजों के बारे में कहती है फ्लैश बैक में हमें दिखाया जाता है कि वॉल्टर अपने सन यानि कि जॉन को कॉल करता है जॉन उसे कुछ भी बात नहीं करना चाता क्यूंकि जॉन को छोड़कर वॉल्टर चला गया था जॉन को देखने के लिए भी कभी वॉल्टर नहीं गया था जॉन और वॉल्टर में अच्छे एक रिलेशन्शिप नहीं थी और फिर भी वॉल्टर उसके फादर थे जो सब वो कर रहा था अपने फादर के लिए कर रहा था Walter ने Jane को help की थी Jane का जिन लोगों ने rape किया था इन सब को उसने punish किया था Jane भी Walter के साथ ही आ चुकी थी और उसे गाव में रहती थी एक राथ Jane के पास Hank आया Hank ने उसे बोला कि अब वो Walter को मारने वाला है उसे पुछता है कि पुरा गाव मेरे साइड पर है पर फिर भी तुम क्यों Walter के साइड परो Jane के थी है कि उसने मुझे बचाया है Hank केता है Hank केता है कि तुम्हें तो मैंने बचाया था Jane बोलती है कि तुमने तो सिर्फ रिवेंज लिया था एक्चुन में मुझे तु Walter नहीं बचाया था Hank फिर Jane को ब्लेकमेल करता है वो खेता है कि Walter को मैं मार दूँगा पर तुम उसे बचा सकती हो Hank अब Jane से रिलेशन्शिप रखने लग जाता है Hank के जो सब आदमी है वो भी रात में Jane के पास आते है John को भी ये सब सुनकर बुरा लगता है रात में हम देखते है कि John और Jane ये दोनों Hank के पास आ जाते है Hank ने उन्हें बुलवाया था अब John को उसके फादर के साथ क्या हुआ है ये पदा जल सकता है John के पास नाइफ होती है पर Hank के पास गन होती है वो John पर ये गन लगा रहा होता है तब पुलिस ओफिसर सब वहाँ आ जाते है Mike के पर प्रेशर होता है वह वहाँ नहीं जाए पर फिर वह वहाँ पहुच जाते है Mike Hank को कहता है कि तुम अंडर अरेस्ट हो वो से लेकर जाना चाता है पर Hank के पास मेरे अगेंस्ट कोई भी सबूत नहीं है Mike ने अल्रेडी सब गाओ पर छापा डाला होता है जहाँ भी Hank के सब डॉक्मेंट से यहाँ वरोफ पहुच गया होता है Hank के जहाँ डॉक्मेंट रखे हुए है वहाँ Hank का पुलिस ओफिसर पहुच जाता है सब केरोसीन वगेरा वहाँ डालता है और इसको आग लगा देता है दूसरे पुलिस ओफिसर इसे पकड़ लेते है पर यह अपने आपको भी आग लगा लेता है यह सब चीज जो हुई है यह माईक को पता चलती है जो पुलिस ओफिसर मरा था यह Hank का ही बेटा था Hank यह देखकर हसने लग जाता है उसका बेटा मरा है इसका उसे कुछ भी गम नहीं होता इसके खिलाब कोई भी सबूत नहीं है इसकी खुशी उसे होती है अब Hank John के फादर के साथ क्या हुआ था यह सब उसे बताने लग जाता है वो John को कहता है कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारे फादर इनोसंट थे पर इसा कुछ भी नहीं था उन्होंने जो सब लोग थे इन सब को मार डला था उन्होंने उन्हें पॉईजन कर दिया था तब ही Jen बात करने लग जाती है Jen कहती है कि जैसा हुआ था एसा तुम नहीं बता रहे हो रियालेटी कुछ अलग ही है Jen फिर बोलती है कि हम चर्च में गए थे पर वहाँ से जल से हम निकल गए थे Hank जब हमें लेने के लिए आया तो Hank के कान पर खून था Hank के पास एक पैसो से भरा हुआ बैक भी था इसका मतलब है पैसो के लिए Hank ने चर्च के सब लोग को मार दिया था Walter को ये सब पता था पर Walter को कुछ भी कर नहीं पाया जब वे हैंक को देखता था तो उसे guilty महसूस होता था अब Jane हैंक से कहती है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हेरे सब जो documents थे जो सब illegal activity थी यह सिर्फ उसी go down में थी उसके पास और भी कुछ documents होते है जिससे हैंक को guilty करार दिया आजा सकता है हैंक के पास अब और कोई भी चाल नहीं होती वो सब को बाहर जाने के लिए कहता है वो कहता है कि वो ready होना चाहता है इसके बाद सब बाहर चले जाते है और वो अपने आपको गोली मार लेता है अब कुछ समय गुजर चुका है जॉन अपने शहर में चला गया था और अपने फादर के गाव में वो फिर से आ रहा है वो फिर माइक को कॉल करता है माइक का विया प्रमोशन हो चुका होता है यह दोनों एक दूसरे को congratulations करते है माइक कहता है कि तुम भी अब ज़्यादा trouble में नहीं आये हो तुम्हें भी मुझे congratulations करना चाहिए इन दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती अब हो चुकी होती है यह दोनों फिर से मिलने वाले होते है और डिनर करने वाले होते है अब मैं दिखता है कि जॉन जब गाव में पहुचता है यहां हम देखते है कि जेन अब गाव की chief हो चुकी है हैंक की जगा उसने ले ली है अब जॉन को phone call याद आता है उसके फादर मर चुके है तो इसका phone call जेन नहीं किया था जेन ने उसे बताया है कि उसके फादर मरे थे वो natural death से मरे थे एक्चुल में जेन को ही हैंक से बदला लेना था इसी वज़े से उसने जॉन को call किया था उसे पता था कि जॉन को लगेगा उसके फादर की death नहीं थी तो वो murder था इसी वज़े से वो investigation करेगा और हैंक हर्ट होई जाएगा जैसा उसका plan था ऐसा ही हुआ है अब जेन इस गाव की chief बन चुकिया उसे अच्छी सी position में मिल चुकिया और उसने revenge भी ले लिया है अगर हम इस movie में देखे तो Walter एक बहुत ही अच्छा आदमी था वो सब चीजे अच्छे से करना जाता था पर हैंक को हमेशा से लालश था उसने Walter को manipulate किया और अपने काम के लिए उसे use कर लिया Walter कभी भी उसे बदला नहीं ले पाया जैन कभी फाइदा हैंक ने उठाया था जैन अभी भी यंग थी वो कुछ ना कुछ तो करी सकती थी इसलिए उसने सब कुछ प्लैन किया जैन के प्लैन में जॉन मैलोपिलेट होता रहा और हैंक से उसने बदला ले लिया हमने मूवी में देखा है कि Walter को एक sense of justice था कुछ भी गलत उसे पसंद नहीं था उसी तरह से sense of justice जेन के पास है Walter Joseph चाहता था कि अच्छी तरह के से लोगों को गाइड किया जाए अच्छी तरह के से वो एक जगा पर रह सके यही सपना उसका आप जेन कम्प्लीट कर रही है यही है मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सरी इसी मूवी ज लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइक बद दीजेए और बेल नुटिवेशन आइकोन दबाना में मत भूलिया है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे है